अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पर वेलकम कहती हूँ। आज हम स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं। स्टोरी का नाम है The Night Watchman's Occurrence Book by V S Naipaul. ठीक है, तो टाइम को वेस्ट किए बगैर स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं हम लोग राइटर की इंट्रोडक्शन की। जो राइटर हैं V S Naipaul, ये 17 अगस्त 1932 को पैदा हुए और इनकी 11 अगस्त 2018 में डेथ हो गई हुई है। ये एक Trinidadian राइटर हैं जो वेस्ट इंडीज़ और वेस्ट इंडीज़ के रहने वाले जितने भी इनहेबिटेंट्स थे उनके बारे में बात करते हैं अपनी राइटिंग के अंदर और साथ में उनकी लैंग्वेज को, उनके कल्चर को डिस्कस करते हैं। ये pessimistic novels लिखते हैं और इनके नॉवेल्स मोस्टली suppressed histories को शो करते हैं। ये एक पोस्ट कॉलोनियल नॉवलिस्ट हैं और being a post colonial novelist इनकी जो राइटिंग है वो डील करती है जो कॉलोनाइज़र्स हैं उन्होंने जितना एक्सप्लॉइट किया कॉलोनाइज्ड को उसके बारे में, और कॉलोनियल कंट्री के अंदर जो कॉलोनाइज थे उनको जितना भी सप्रेशन फेस करना पड़ा उसके बारे में बात करती हैं। कॉलोनाइज़र कौन होते हैं? कॉलोनाइज़र वो लोग जो रूलिंग कर रहे होते हैं, जो हुकूमत कर रहे होते हैं। कॉलोनाइज्ड जिनके ऊपर हुकूमत कर रहे होते हैं। और कॉलोनियल टाइम पीरियड कौन सा टाइम पीरियड होता है? वो टाइम पीरियड जिसके अंदर अंग्रेज़ या फिर कोई भी कंट्री, पावरफुल कंट्री आती है और वीकर कंट्री के ऊपर अपनी हुकूमत कायम कर लेती है, वो time period colonial time period कहलाता है। और जिसने हुकूमत कायम की वो कॉलोनियल, वो कॉलोनाइज़र होते हैं और जिसके ऊपर हुकूमत कायम की गई वो कॉलोनाइज्ड होते हैं। ठीक हो गया। तो ये अपनी राइटिंग के अंदर कॉलोनाइज़र और कॉलोनाइज्ड की बात करते हैं, पोस्ट कॉलोनियल थीम को डिस्कस करते हैं, मार्क्सिज्म को डिस्कस करते हैं और डिस्कस करते हैं किस तरह से जो एक अपर क्लास है एक्सप्लॉइट करती आ रही है वर्कर क्लास को। इनके जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उसके अंदर पहला वर्क आ जाता है एन एरिया ऑफ डार्कनेस, जो कि 1965 में पब्लिश हुआ था। इंडिया अ वाउंडेड सिविलाइजेशन, जो कि 1977 पब्लिश हुआ था। और इसके अलावा India a million mutinies now, जो कि 1990 में पब्लिश हुआ था। The five societies British, French and Dutch in the West Indies, जो कि 1963 में वर्क पब्लिश हुआ इनका। और इसके अलावा जो इनका इम्पोर्टेंट वर्क है उसका नाम है Among the Believers an Islamic Journey, जो कि 1981 में पब्लिश हुआ था। ये इनके कुछ इम्पोर्टेंट वर्क्स थे। अगर हम इनके राइटिंग स्टाइल की बात करें तो ये राइटिंग स्टाइल में एक बहुत बड़े मास्टर कंसिडर किए जाते हैं। मास्टर किस लिहाज से? ये अपनी राइटिंग के अंदर इमेजरी का बहुत अच्छा यूज़ करते हैं और ऐसी इमेजरी यूज़ करते हैं जो कि ओरिजिनल डिस्क्रिप्शन देती है। सिंपल इमेजेस यूज़ करते हैं ये अपनी राइटिंग के अंदर। इनकी राइटिंग कॉम्प्लेक्स नहीं होती, ईजी टू अंडरस्टैंड होती है। और इनकी स्टोरी जो होती है वो रियलिस्टिक स्टोरीज़ होती हैं जो पैसिमिस्टिक टोन में लिखी जाती हैं और सप्रेड suppressed हिस्ट्री को शो करती है।
और इनके मोस्टली वो जो वर्क्स हैं, मोस्टली इनके वर्क्स पर्सनल रिफ्लेक्शन शो करते हैं, इनकी लाइफ की पर्सनल रिफ्लेक्शन शो करते हैं, मींस ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स को शो करते हैं, जिन्होंने अपनी लाइफ के अंदर रियलिस्टिक वे में, रियलिटी में देखा, उसको ये लिखते हैं। और इसके अलावा इन्होंने डार्कर साइड ऑफ लाइफ को अपनी राइटिंग के अंदर दिखाया है और लोअर क्लास की एक्सप्लॉयटेशन को भी अपनी राइटिंग के अंदर ये राइटर दिखाते हैं। तो राइटर का इतना इंट्रोडक्शन इनफ है। अब हम बात करते हैं अपने Summary की। Summary स्टार्ट करने से पहले हम लोग Character List देख लेते हैं। जो हमारी Summary है उसके अंदर हमारे पास पहला करेक्टर आएगा Mr. Inskip का। Mr. Inskip जो है वो होटल के मैनेजर है। ये जो मैनेजर है बहुत ही लेज़ी किस्म का मैनेजर है, ब्रूटल किस्म का मैनेजर है। ये अच्छा मैनेजर नहीं है। ये शक्की मिजाज किस्म का बंदा है जो हमेशा हर एक पे डाउट ही करता रहता है और दूसरों को टॉर्चर करके इसको बहुत ज़्यादा पीस फील होता है, इसको खुशी मिलती है दूसरों को टॉर्चर करके। नेक्स्ट है हमारे पास character mister night sorry night watchman का। हमारे पास इसमें दो Night watchman आएंगे। फर्स्ट का नेम मेंशन नहीं, पहले का जो नेम मेंशन किया गया है Night watchman के नेम से मेंशन किया गया है, जो कि ड्यूटी कर रहा होता है गार्ड, और जब वो ड्यूटी कर रहा होता है तो वो सो जाता है। जब वो सो जाता है तो उसको सोता देखकर Mr. Inskip उसको निकाल देते हैं ड्यूटी से। फिर वो सेकंड गार्ड को रखते हैं, इसका नाम है Hillyard. Hillyard जो थर्ड करेक्टर है हमारा, ये भी Night watchman है, इसको ड्यूटी पर रखते हैं Mr. Inskip. Hillyard Hillyard जो है बहुत ही इंथुजियास्टिक है, बहुत ही हार्ड वर्कर है, ओबीडियंट किस्म का वॉचमैन है, अपनी ड्यूटी को बड़े अच्छे से कर रहा होता है ये। Mr. Inskip इसको भी बहुत एक्सप्लॉयट करते हैं। वो कहते हैं कि तुमने अपनी ड्यूटी के अंदर एक बुक लिखनी है और उस बुक के अंदर तुमने detail डालनी है ईच एंड एवरीथिंग की, कौन आ रहा है कौन जा रहा है। क्योंकि Hillyard बहुत ओबीडियंट होता है तो वो उसकी बात मान लेता है और वो बुक लिखना स्टार्ट करता है। और जब पहले वो स्टार्ट करता है तो पहले वो ब्रीफ लाइन लिखता है, All correct no report, इस तरह लाइन्स लिखता है, जिसकी वजह पे Mr. Inskip इसको अगेन एक्सप्लोर करता करता कहता है नहीं तुमने detail लिखनी है, इतनी इतनी बातें नहीं डालनी इसके अंदर, ठीक है। तो Hillyard जो है इन शॉर्ट एक हार्ड वर्कर दिखाया गया है। फिर है Mr. Wills का करेक्टर। Mr. Wills जो है वो इनके होटल में ही होता है और वो एज अ गेस्ट इनके होटल में स्टे कर रहा होता है। फिर Mr. Rob Magnus, Mr. Rob Magnus जो है ये मैनेजर है होटल के, सेकंड मैनेजर है होटल के। Mr. Inskip की तबीयत ख़राब हो जाती है, फिर Mr. Rob Magnus ड्यूटी के ऊपर आते हैं, जो कि मिस्टर मिस्टर Inskip की रिप्लेसमेंट पे आते हैं। Mr. Rob Magnus जो है इनका करेक्टर पॉजिटिव दिखाया गया है और ये बहुत ही हम्बल किस्म का करेक्टर दिखाया गया है इनका। और इस स्टोरी का अगर जो थीम देखें हम तो मेन थीम जो है वो यही बताया गया है कि इम्पीरियलिज्म का क्या इफ़ेक्ट हुआ सोसाइटी के ऊपर, किस तरह से अपर क्लास ने एक्सप्लॉइट किया लोअर क्लास को, और बताया गया है difference between the boss and the employees, और साथ साथ उनकी थिंकिंग का डिफरेंस भी इसमें दिखाया गया है स्टोरी के अंदर। तो अब हम बात कर लेते हैं Summary की। Summary स्टार्ट करते हैं हम अब। जब Summary शुरू होती है ना तो Summary के स्टार्ट में बताया गया कि Mr. Inskip हैं जो कि होटल के मैनेजर हैं।
और इन्होंने एक रात ना जो नाइट वॉचमैन है होटल का, उसको रॉकिंग चेयर के ऊपर सोता देख लिया। और जब वो सोए हुआ था ना वो नाइट वॉचमैन, तो इसने इस बेस पे ना उस नाइट वॉचमैन को डिसमिस कर दिया और उसने एक नया नाइट वॉचमैन लेकर आया इसकी रिप्लेसमेंट में, जिसका नाम Hillyard था। Hillyard जो था ये न्यू वॉचमैन बन गया होटल का, जो बहुत हार्ड वर्कर था, बहुत ओबीडियंट था। अब इसको Inskip ने क्या किया, इसको इंस्ट्रक्शंस दिए और उसने कहा इंस्ट्रक्शन देते हुए कि तुमने एक बुक लिखा करनी है, उस बुक का नाम है The Night Watchman's Occurrence Book. तुमने इस बुक के अंदर इंस्ट्रक्शंस यानी कि डिटेल्स लिखा करनी है, जो आ रहा है, जो जा रहा है, जो कुछ हो रहा है यहाँ पे, उन सब की तुमने डिटेल इसके अंदर एंटर किया करनी है। तो जो Hillyard था बहुत ही ओबीडियंट, मैंने बताया आपको, इंथुजियास्टिक वर्कर था, तो इसीलिए उसने ना जितने भी उसके बॉस ने उसको ऑर्डर्स दिए उन सबको मानना शुरू कर दिया। शुरू पे ना ऐसा होता है जब वो The Night Watchman's Occurrence Book के अंदर रिपोर्टिंग करता है ना, डिटेल्स डालता है, तो स्टार्टिंग पे वो सिर्फ इतना लिखता है, All correct no report. जब ये Mr. Inskip देखता है तो कहता है नहीं, इस तरह नहीं चलेगा, तुम्हें ना पूरी की पूरी डिटेल डालनी चाहिए बुक के अंदर, ये ब्रीफ सेंटेंस नहीं डालने। चलो फिर मिस्टर जो Hillyard है वो मान लेता है इसकी बात को और वैसे ही काम करना शुरू कर देता है। फिर साथ ही मैनेजर जो है ना वो ऑर्डर देता है Hillyard को कि जितने भी हैं ना गेस्ट होटल में जा रहे हैं, बार में जा रहे हैं, उन सबको वो टाइम भी अलाउ होना चाहिए। मीन्स टू से जितने भी गेस्ट बार में जा रहे हैं ना, उनको रोका ना जाए, उनको बार में जाने दिया जाए, ठीक है। ये कहता है कौन? Mr. Inskip. किससे? Hillyard से। Guests in the hotel should be allowed to go to bar at any time. और वो साथ में कहता है फिर वो जब भी जा रहे हैं और आ रहे हैं उनके अराइवल का और डिपार्चर का टाइम भी तुमने मेंशन करना है इस बुक के अंदर। और वो उसको क्लॉक भी देता है कि ये क्लॉक है, इसको देख लेना कौन कब आ रहा है कौन कब जा रहा है, तुमने ये टाइम भी उसके अकॉर्डिंग एग्जैक्ट टाइम वो भी मेंशन करना है। फिर एक टाइम पे ना यहाँ से केक गायब हो जाता है, साइकिल को मिस यूज़ किया जाता है, तो मैनेजर है ना वो इंक्वायरी करता है इससे। Manager inquiry him to explain about missing cake and the abuse of cycle bicycle. और हर दफ़ा बेचारे Hillyard को अपनी पोजीशन को क्लियर करने के लिए आंसर देना पड़ता था। और आहिस्ता आहिस्ता वो थक गया इन सब चीज़ों से, ये सारी रूटीन से वो थक गया। कितनी एक्सप्लॉयटेशन हो रही है ना एम्प्लॉयज़ की, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, सिर्फ इतना काफ़ी नहीं था कि मैनेजर ने एक पुलिस को भी यहाँ पे हायर कर लिया, ठीक है। उसने पुलिस को कहा कि आप यहाँ पे आएँ और आकर जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको डिपार्टिंग के टाइम पे चेक करें जब वो होटल छोड़ के जा रहे हों कि क्या वो कुछ चोरी तो नहीं करके जा रहे। अब पुलिस आया, पुलिस ने आके मामले को और वर्स बना दिया।
क्या हुआ, एक सुबह पे जो पुलिस मैन था ना, उसने देखा कि जो Newspaper है ना वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो गेस्ट्स को दिया जाए, ठीक है। वो Newspaper को रीड आउट कर रहा था। जब उसने रीडिंग की Newspaper की तो उसकी हालत देख के उसको अंदाज़ा हुआ कि ये गेस्ट को देने वाले के काबिल नहीं है। तो फिर वो कस्टमर्स को Newspaper नहीं दिया गया। कस्टमर्स ने कंप्लेन की इसके अबाउट मिस्टर Manager को, ठीक है। तो Manager जो थी, Manager ने फर्दर नसीहत की मिस्टर Hillyard को, ठीक है। कंप्लेन की गई कि उनको Newspaper नहीं दिया गया, तो Hillyard जो है उसको इन टर्न नसीहत की गई इसके अबाउट। कसूर पुलिस का कि पुलिस ने Newspaper नहीं देने दिया, और उसके बाद भुगतना किसको पड़ा, Hillyard को। फिर उस होटल के एक कमरे के अंदर ना एक पर्सन रह रहा था, Mr. Wills. बहुत रिसोर्सफुल आदमी था। और on the night of twenty six November Hillyard ने इसके अबाउट अपनी बुक के अंदर report किया कि Mr. Wills came to the bar in search of some soda, but there was no soda available in the bar. It seemed to Hillyard that Mr. Wills did not sleep at night. Inskip never took any step in any direction. He was man of words. तो यहाँ पे एक चीज़ लिखी गई, वो किसकी गलती थी? Manager की गलती थी। क्या गलती थी कि Manager ने मैनेजमेंट का काम करना था ना, तो बार के अंदर कौन आया? Mr. Wills आया सोडा की तलाश में, लेकिन उनको सोडा मिला ही नहीं। फिर उसने उसके बाद एक और इवेंट लिखा जो कि मिसेस रोस्को के बारे में था। Hillyard ने लिखा, There was some trouble about Mrs. Roscoe, a resident of room number 12, but manager never tried to solve the matter. जिससे अगेन हमारे पास Manager की गलती सामने आ जाती है। लेकिन हमने देखा थ्रू एंड थ्रू Manager सिर्फ और सिर्फ पुअर Night watchman को नसीहत कर रहा था और इन रियलिटी में Manager खुद प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं कर रहा था सिवाय ऑर्डर देने के। अब जैसा कि हमने देखा कि Manager ने जब Missing cake था, bicycle का सीन हुआ, तब नसीहत की गुस्से से, ठीक है, वार्न किया उसने Night watchman को। उसके बाद जो है जब इसने ब्रीफ रिपोर्ट्स डालना शुरू की थी तब उसने उसको गुस्से से वार्निंग दी थी कि तुमने ज़्यादा detail डालनी है। अब क्या हुआ है, अब Inskip जो है ना बड़ा अफ्रेड होता है होटल की bicycle साइकिल के अबाउट कि वो खो चुकी हुई है तो उसको कोई मिस यूज़ ना कर ले। सॉरी, जो Inskip है वो इस खौफ में होता है कि जो होटल की bicycle है उसको मिस यूज़ किया गया हुआ है, ठीक है। तो इस बेस पे भी जो हमारा होटल का Manager है वो Hillyard को डांटता है।
जो होटल का बॉस होता है इतना लेज़ी और इतना बैड होता है ना कि Hillyard कहने पे मजबूर हो जाता है, God is my witness I never find a night watchman work like this, so much writing I do not have time to do anything else, I do not have four hands and six eyes and I want this extra assistance with Mr. Wills and party, Sir. तीस नवंबर की रात थी, मिस्टर Hillyard को बहुत ज़्यादा डिटेल लिखनी पड़ी अपनी नाइट बुक अकरेंस के अंदर, और फिर मिस्टर जो Inskip थे वो बीमार हो गए और इनकी रिप्लेसमेंट के ऊपर एक नए एक्टिंग मैनेजर आ गए, उनको अपॉइंट किया गया जिनका नाम Rob Magnus था। और Rob Magnus ने कहा ये पूरी बुक देखकर कि I would be glad if you could keep your entries as brief as possible. तो यहाँ पे थिंकिंग का डिफरेंस आ गया हमारे पास। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट नाइट थी, Hillyard ने अपनी जो बुक थी, रिपोर्ट थी, वो किस तरह एंड की, bar intact all corrected no report, और बड़ा खुशी से साइन कर देता है उसके ऊपर और अपना नेम लिखने की बजाय लिखता है सी ई एच। अब ये स्टोरी तो कंप्लीट हो गई, लेकिन स्टोरी के अंदर हमने क्या देखा, ट्वेंटी सेंचुरी की अनसर्टनिटीज़ देखी हमने कि किस तरह डैमेजिंग इफ़ेक्ट्स हुए हैं इंपीरियलिज्म के upon the people of the third world countries. ठीक है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के ऊपर क्या डैमेजिंग इफेक्ट हुए हैं। और इस स्टोरी का सेंट्रल थीम क्या था? Central theme is the difference between the boss and the employees thinking. जो हमारे पास यहाँ पे मैनेजर यानी कि बॉस की सूरत में आया Inskip, वो क्या था, फॉल्ट फाइंडिंग, फॉल्ट फाइंडिंग था, कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होता था किसी भी चीज़ से, और चाहता था कि जो हमारा ये वॉचमैन है हर हर डिटेल लिखे बुक के अंदर। जो चीज़ इंडिकेट करती है कि जो वेल्दी पीपल होते हैं ना वो शुरू से लेके अब तक एक्सप्लॉइट करते हैं, टीज़ करते हैं पुअर को, यानी कि मार्क्सिस्ट एलिमेंट आ जाता है। इसके अलावा स्टोरी के अंदर जो मैनेजर है ना वो Hillyard को अब्यूज़ करता है और उसके रिलीजन को डिस्कार्ड करता है और कभी भी सेटिस्फाई नहीं होता वो Hillyard की सर्विसेज से। उसको धमकी देता है कि तुम्हें केयरफुल रहना पड़ेगा वरना मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगा। और हमने स्टोरी में क्या आयरनी देखी, हमने स्टोरी में आयरनी ये देखी कि करेक्टर तो मैनेजर का ही ख़राब था। किस तरह से, एक तो सोडा वाला सीन था ना कि जब Mr. Wills सोडा तलाश करने के लिए गया तो मैनेजमेंट इतनी पुअर थी, वहाँ पर सोडा ही अवेलेबल नहीं था। उसके बाद जो रोस्को थी उसको कोई ना कोई ट्रबल्स पेश आ रहे थे, लेकिन मैनेजर ने कभी भी उसके मैटर को सॉल्व ही नहीं किया था। और इसके अलावा मैनेजर ने Hillyard को कहा था कि that he should inform him about the presence of any female agents and unauthorized unauthorized callers and should not tease customers. लेकिन रियलिटी में खुद भी गर्ल्स को देखना चाहता था। तो दैट इज़ द आयरनी। तो राइटर जो कि एक पोस्ट कॉलोनियल राइटर है, तो उसने सारे पोस्ट कॉलोनियल थीम को यहाँ पे एक्सपोज किया है। ठीक है, तो यहाँ पे Summary हो गई हमारी कंप्लीट विद क्रिटिसिज्म। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा कैसी लगी वीडियो आपको, और दोस्तों से शेयर भी करिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।